जय श्री राम दोस्तों, मैं आपका दोस्त मानवेंद्र, वास्तु व अंक ज्योतिष सलाहकार। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, चौदह तारीख को मकर संक्रांति है, चौदह और पंद्रह तारीख को। तो इसी विषय को लेकर मैं आपके सामने प्रस्तुत हुआ हूँ। देखिए, मकर संक्रांति है क्या? मकर संक्रांति बहुत ही हमारे, जैसे मैं जयपुर से हूँ तो यहाँ बहुत ही मुख्य पर्व माना जाता है, पूरे हिंदुस्तान के अंदर बहुत बेहद ही मुख्य पर्व है। लेकिन यहाँ पतंगबाजी के हिसाब से इसे और ज़्यादा तवज्जो, आप देखेंगे तिल के लड्डू है ना, गजक, इनका जप, दान, ये सब चीज़ें बहुत महत्वपूर्ण मानी गई है। लेकिन ये है क्यों? देखिए, इस दिन क्या होता है, जो सूर्य होता है वो धनु राशि से निकलकर आप मकर राशि में प्रवेश करता है, है ना। एक राशि से निकलकर दूसरी राशि में प्रवेश करता है, उसी को ही संक्रांति कहा जाता है। और आप देखेंगे, आप इस त्यौहार के अंदर आप देखेंगे यहाँ जो जयपुर की व्यवस्था है, यहाँ पतंग उड़ाई जाती है जो चौदह तारीख, और चौदह तारीख शुरू से लेके आज तक, आ, मैं आज मेरे जीवन काल में ले लीजिए या आप मुझसे भी पहले, चौदह तारीख से आ, के अलावा कभी इसका समय परिवर्तन नहीं हुआ है। लेकिन इस बार इसका समय परिवर्तन है। हालांकि जो छुट्टी है वो चौदह को ही है, लेकिन मेन जो इसका दान का, जप का जो आप फल प्राप्त करना चाहते हैं वो पंद्रह तारीख को ही होगा, क्योंकि जो संक्रांति शुरू हो रही है वो रात को आठ बज के बीस मिनट से शुरू हो रही है, जो मुहूर्त शुरू हो रहा है। और फिर सुबह सूर्य उदय से लेके पंद्रह तारीख को सुबह सूर्य उदय से लेके सूर्यास्त तक पूरा मकर संक्रांति का चलेगा। तो उस दिन आप जो भी आप दान करना चाहते हैं, जप करना चाहते हैं, आप अनुष्ठान करना चाहते हैं, उस दिन उसका सौ गुना लाभ आपको, उसका सौ गुना फल मिलता है। तो देखिए, मकर संक्रांति को आप देखें, शास्त्रों में भी आप देखिए इसमें स्पष्ट कहा गया है कि जितना दान हो सके उतना दान करना चाहिए। आप पवित्र नदियों का स्नान करना चाहिए, इससे आपको बहुत पुण्य मिलता है। आपको मंदिर में जाके दर्शन करने चाहिए। साथ ही साथ में ये ऋतु परिवर्तन का कारक भी माना गया है। इस दिन से आपके जो सूर्य देव होते हैं ना, वो उत्तरायण में आना शुरू कर देते हैं। आ, तो आप देखेंगे, और उसी दिन आखिर हम आ, साउथ की बात करते हैं तो तमिलनाडु के अंदर इसे पोंगल के रूप में भी बनाया जाता है। तो उस दिन वहाँ फसल काटने की शुरुआत हो जाती है। हालांकि राजस्थान में या मैं हर जगह अलग अलग है, पंजाब में यहाँ पंद्रह पंद्रह बीस बीस दिन का जो संधि काल है वो चलता है, परिवर्तन रहता है। यहाँ पंद्रह बीस दिन बाद वो समय आता है, लेकिन तमिलनाडु में भी पोंगल के रूप में उसे बनाया जाता है।
अब हम ये भी जानते हैं कि सूर्य हमारी जो ऊर्जा है उसका मुख्य स्रोत है। सबसे आखिर मुख्य स्रोत की बात की जाए तो सूर्य और चंद्रमा ही है। तो सूर्य देव की हम बात बात करते हैं तो आप देखिए ज्योतिष दृष्टि से भी ये विशेष और उपयोगी माना गया है। और इस दिन का मकर संक्रांति का जो संक्रांति का जो दान है, स्नान है, जप है, तप है, आप इसका अनुष्ठान है, इनका अत्यधिक महत्व बढ़ जाता है। इस दिवस पे मकर संक्रांति के ऊपर किए गए जो भी उपाय हैं वो आपको इतने पुण्यदायक होते हैं कि वो आपको सौ गुना फल की प्राप्ति करवाते हैं। और इस दिन आप देव और पितृ, देखिए एक ऐसा काल है जहां देव और पितृ वो दोनों ही आपसे संतुष्ट होते हैं और आप एक तरह से आरोग्य, सुख, समृद्धि और शांति की प्राप्ति कर पाते हैं। और पितरों का आपको बहुत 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 आशीर्वाद मिलता है। तो ये ऐसा काल है संक्रांति का कि आप दोनों, मतलब देवों को भी साध सकते हैं और पितरों को भी साध सकते हैं। हाँ, आखिर देखिए आप, हम बात करें कि सूर्य को, आखिर हम वैज्ञानिक रूप से भी बात करें तो सूर्य को शारीरिक जो हमारी जो परेशानियां होती है उसके लिए आखिर दूर करनी हो तो उसके लिए सूर्य बहुत ही, सूर्यदेव बहुत ही अच्छे माध्यम माने गए हैं। यदि कोई व्यक्ति शारीरिक परेशानियों से ग्रस्त हैं तो संक्रांति के दिन उन्हें सूर्य नमस्कार करना चाहिए, सूर्य को जल अर्पित करना चाहिए और सूर्य आराधना करनी चाहिए। तो इससे उनके रोगों में आशातीत कमी आएगी, मतलब जिसकी हम आशा, या मैं कहूं आशा से ज्यादा कमी आएगी। तो देखिए अब हम आगे उपायों की तरफ बढ़ते हैं। तो इसका जो पहला उपाय, मैं कुछ आपको पाँच सात उपाय बता रहा हूँ, आप ये करेंगे तो आपके जीवन में अवश्य लाभ होगा। तो हम अब उपायों की तरफ चलेंगे, लेकिन उपायों पर जाने से पहले आपसे करबद्ध निवेदन है कि यदि आपने मेरा चैनल अभी तक लाइक नहीं किया है, सब्सक्राइब नहीं किया है, तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और प्लीज़ इस वीडियो में आखिर तक बने रहिएगा ताकि कोई उपाय आपसे मिस ना हो जाए। तो देखिए इसका पहला जो उपाय है आ, उसमें आप आ, ये कर सकते हैं, यदि किसी की है ना अंक आ, किसी की कुंडली में, या मैं अंक ज्योतिष के माध्यम से बात करूं तो किसी का अंक एक पीड़ित है, नुकसान पहुंचा रहा है, तो उसे क्या करना चाहिए। आप जैसे आप जो भी जल सूर्य, जब भी आप नेक्स्ट डे चौदह तारीख चौदह तारीख को भी ऐसा करें और पंद्रह तारीख को भी आप करें कि जब भी आप उठते हैं सूर्य उदय के समय आपको एक तांबे का लोटा ले लेना है, उसके अंदर जल ले लेना है। जल लेने के बाद में आपको उसमें लाल चंदन, चीनी और कुछ थोड़े लाल पुष्प डालकर 11 बार गायत्री मंत्र बोलते हुए आपको सूर्य को अर्घ्य देना है इस प्रकार से, जो कि आपके लिए बहुत ही फलदायक होगा। अब हम दूसरे उपाय की तरफ चलते हैं मित्रों। तो आप दूसरा उपाय है कि आप किसी भी कठिन कठिन से कठिन समस्या से यदि आप ग्रसित हैं तो आपको मकर संक्रांति के अवसर पर एक तांबे का सिक्का जो कि बीच में से हॉलो हो, गोल है ना, उसमें छेद हो, वो आप बहते हुए जल में प्रवाहित करेंगे, है ना, उसको आपको बहते हुए जल में प्रवाहित कर देना है। तो उससे क्या होगा, उसके साथ साथ आप ये भी कर सकते हैं, उस दिन आप स्पेशली मकर संक्रांति के दिन जब भी आप स्नान करें तो आपके जो स्नान करने वाला जल होता है ना, उसमें गंगा जल और काले तिल मिलाकर स्नान करें तो उससे आपको बहुत ही शुभ फल की प्राप्ति होगी। इसी में दोस्तों तीसरा उपाय है कि इस दिन देखिए, क्योंकि ये सर्दियों का टाइम भी होता है, तो इस दिन विशेष आप जो भी गरीब व्यक्ति होते हैं या मजदूर होते हैं उनको आ, कंबल का दान कर सकते हैं, गर्म वस्त्रों का दान कर सकते हैं, या इवन आखिर आपका सामर्थ्य नहीं है तो आप मोजों, जो मोजे होते हैं ना, सॉक्स, तो गर्म सॉक्स, वुलन सॉक्स, इनका भी आप दान कर सकते हैं। और इस दिन विशेषतः आप दाल चावल की, है ना, मूंग चावल, दाल चावल की खिचड़ी आखिर आप दान करते हैं, वो भी बहुत ही आपको मतलब सौ गुना फल की प्राप्ति होती है। वो आप गाय को भी खिला सकते हैं और दान भी कर सकते हैं। तो तिलों का दान करना है, गर्म वस्त्रों का, कंबल का आपको दान करना है, और आप इसका जो आपको फल मिलेगा ना वो सौ गुना मिलेगा। इसी में हम अगले उपाय की तरफ चलते हैं। तो देखिए, आखिर आपके कुंडली में कोई भी किसी भी प्रकार का दोष है या आपका कोई भी अंक, जो हमारी अंक ज्योतिषीय कुंडली में भी आपके अंक पीड़ित हैं, तो तिल का दान करने से कई प्रकार के दोष आपके खत्म हो जाते हैं। देखिए, कम हो जाते हैं, क्योंकि दोष तो हमारी कुंडली में है तो उन्हें खत्म करना तो संभव नहीं है, लेकिन बिल्कुल मिनिमाइज हो जाएंगे, आपको शुभ फलों की प्राप्ति होने लग जाएगी। विशेष रूप से जैसे काल सर्प है, आपके शनि की साढ़े साती है, शनि ढैया है, राहु केतु के दोष हैं, वो दूर होते हैं। और आप हाँ ये कर सकते हैं, इस दिन आप तिल के लड्डू भी दे सकते हैं। इसके साथ साथ हरे मूंग और चावल की जो खिचड़ी होती है ना, उसका दान करना सर्वश्रेष्ठ माना गया है। तो देखिए, ये एक दिन ऐसा है कि आप दान पुण्य करके आप अपने पूरे साल के लिए एक आप धर्म को संचित कर सकते हैं, आप ब्लेसिंग्स को संचित कर सकते हैं। तो ऐसा अवश्य करें, आपके जीवन में बहुत परिवर्तन आएगा। इसी में हम अगले उपाय की तरफ चलते हैं दोस्तों। तो देखिए, इस दिन आपको क्या करना है आपके पितरों के लिए। देखिए, यहाँ पितृ भी आ गए, मैंने कहा था ना देव और पितृ दोनों के दोनों। तो आप पितरों के लिए तर्पण करने का भी विधान है। इसमें बहुत बड़ी कोई आपको अनुष्ठान नहीं करना है तर्पण का। जब भी आप सुबह उठें तो सूर्य उदय के समय थोड़ा जल्दी उठें, आखिर आप नहीं उठते हैं, विशेषकर सूर्य उदय के समय, ताकि उगते हुए सूर्य के आपको दर्शन हो।
आपको क्या करना है, सूर्य देव को जल अर्पित करना है। उसके बाद में आपको एक और लोटा जल भर लेना है। उसके अंदर आप तिल, काले तिल या सफ़ेद तिल जो भी आपके वहाँ पे उपलब्ध हो, उन तिलों को आपको जल में अर्पित करके तिल युक्त आपको जल अर्पित करना है। इससे आपके जो पितर हैं वो प्रसन्न होंगे और आपके जो पितरों का हमेशा के लिए आपके ऊपर शुभ आशीष बना रहेगा। देखिए, इससे बड़ा, पितरों के आशीर्वाद से बड़ा, मतलब देवों से भी आगे कहे गए हैं पितृ। आगे यदि किसी के व्यक्ति के पितृदोष है और आप पितरों की कृपा प्राप्त कर लेते हैं तो फिर वहाँ देवों की कृपा अपने आप स्वतः ही ऑटोमेटिकली आपके ऊपर होने लग जाती है। इसी में आगे आप देखिए, यही ये पितरों के ऊपर ही है कि आप तिल के तेल से भी तर्पण कर सकते हैं। थोड़ा सा तिल का तेल ले या जो भी देश काल परिस्थिति के हिसाब से सरसों के तेल का भी आप तर्पण कर सकते हैं, वो भी आप थोड़ा सा आप उनको अर्पित कर सकते हैं। इससे क्या है, आपके परिवार में वंश वृद्धि के अंदर परिवार में समृद्धि आना, या कई लोग ऐसे भी हैं जो माता पिता हैं जिनके संतान से संबंधित समस्याएं हैं, संतान प्राप्ति की इच्छा रखने वाले लोग हैं, तो वो लोग इस दिन उपवास रखकर सिर्फ तिल से निर्मित वस्तुओं का ही भोग करें, मतलब वो ही सेवन करें और उन्हीं का ही दान करें। और प्रातःकाल क्या करें, जल में लाल चंदन और रोली डालकर सूर्य देव को जल चढ़ाएं और ओम घृणी सूर्याय नमः मंत्र का जाप करें और आदित्य स्तोत्रम का जाप करें, तो उससे उन्हें संतान प्राप्ति के जो मार्ग हैं वो खुलने लगेंगे। जो भी बाधाएं आ रही है, जो भी अवरुद्ध हो रहा है, वो धीरे धीरे खुलने लगेंगे। दोस्तों, अब हम अगले उपाय की तरफ चलते हैं। देखिए, यदि कोई व्यक्ति बहुत ज़्यादा शनि ग्रह से पीड़ित है तो उसके लिए उन्हें क्या करना है, गौ माता की सेवा करनी है। और गौ माता की सेवा किस प्रकार करनी है, उन्हें गौ माता को तिल से, है ना, तिल से बनी हुई जो खिचड़ी होती है ना हमारी मूंग और चावल वाली, वो गाय को खिलानी है। उसमें आप देखेंगे कि जो भी शनि ग्रह के अशुभ प्रभाव थे ना, उनमें आप प्रभावों में बहुत ही जल्दी कमी आते हुए देखेंगे। और यदि आप ऐसा करते हैं आज के दिन, स्पेशली संक्रांति के दिन, आखिर खिचड़ी के अंदर कोई भी वस्तु आप मिला के देते हैं और वो पूरे साल देते रहें, तो उस ग्रह की आपको जो ग्रह पीड़ा, जो भी आपको ग्रह पीड़ित पीड़ा दे रहा था, उससे आप देखेंगे उसमें अवश्य ही कमी आने लग जाएगी। अब मैं उपायों की तरफ आगे चल रहा हूं मित्रों। उसके अंदर आप अंक ज्योतिष्य के अनुसार भी, अंक ज्योतिष के अनुसार भी और ज्योतिष्य के ज्योतिष के अनुसार भी, ये ज्योतिष्य उपाय भी हैं और अंक ज्योतिष्य भी उपाय हैं। इसमें आप ये कर सकते हैं, आखिर आपका सूर्य पीड़ित है तो उसके लिए आप क्या करें, सूर्य से संबंधित दोषों को या अंक एक से पीड़ित हैं तो अंक एक के दोषों को दूर करने के लिए आप लाल चंदन, घी, आटा, गुड़, ये आप दान कर सकते हैं। इसी में हम आगे अगले उपाय की तरफ बढ़ते हैं तो आप देखेंगे चंद्रमा, यदि किसी व्यक्ति का चंद्रमा यानी अंक दो पीड़ित है तो ऐसे व्यक्ति को चावल के साथ में कपूर, दूध, दही, सफ़ेद चंदन आदि का दान करना बहुत ही लाभदायक माना गया है। इसी में आगे जो हमारा तीसरा ग्रह है मंगल, यानी कि अंक नौ, तो आप आखिर ये इससे पीड़ित हैं तो आप ऐसा कर सकते हैं, गुड़, शहद, मसूर की दाल या लाल चंदन आदि का दान करने से आपको बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। आपको मंगल ग्रह से संबंधित जो भी परेशानी आ रही थी वो धीरे धीरे स्वतः ही समाप्त होने लग जाएगी। इसी में हम आगे चलेंगे बुध ग्रह यानी कि अंक पाँच, तो उसके लिए आपको क्या करना है, जैसे धनिया है, मिश्री है, आ, लेकिन साथ में चावल भी रखना है आपको, आ, तुलसी है, हरे रंग की मिठाई है, आप शहद का दान कर सकते हैं, तो इससे आपको बहुत लाभ मिलेगा। इससे अगले ग्रह की हम तरफ चलते हैं तो जो हमारे देवगुरु बृहस्पति है, है ना, तो और अंक तीन, तो उसके लिए आप क्या कर सकते हैं, शहद, हल्दी, कोई भी रसदार पीला फल हो, है ना, पीला फल भी आप ले सकते हैं, केला ले सकते हैं, रसदार फल ले सकते हैं, उसका दान करने से आपको बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। इसके बाद हम आगे चलते हैं तो हम बात करते हैं शुक्र ग्रह की, यानी कि अंक छः। तो अंक छः के लिए आपको क्या करना है, कोई भी मिश्री, सफ़ेद तिल और इनका आप दान कर सकते हैं, आप परफ्यूम का दान कर सकते हैं, आप इसके अंदर ये जौ जौ का दान कर सकते हैं, तो इससे आपको बहुत ज़्यादा लाभ मिलेगा। इसके आगे हम चलेंगे, आखिर हम शनि देव की बात करें तो आप कुछ भी अंक इसके अंदर, क्योंकि अंक आठ भी आ गया, तो आप कुछ भी काली वस्तु का, जैसे काला तिल है, इनकी शनि देव की पूजा जो है बहुत ही महत्वपूर्ण मानी गई है, क्योंकि एक का दंत कथा भी है कि इस दिन शनिदेव सूर्यदेव से मिलने के लिए आए थे, तो इसके अंदर आप काले तिल, सरसों का तेल है, आप इसके साथ साथ अदरक का दान कर सकते हैं या कुत्तों की सेवा कर सकते हैं। इससे आपको बहुत ही अधिक से अधिक लाभ मिलेंगे और आपके जो भी ग्रह पीड़ा दे रहे थे वो धीरे धीरे शांत होने लग जाएंगे और आपके जो भी अटके हुए काम थे वो धीरे धीरे आपको उनकी शुभ फलों की प्राप्ति होने लग जाएगी। तो इस दिन आपको विशेषतः आपके सामर्थ्य अनुसार जप, तप, दान अवश्य करना चाहिए, आपको बहुत लाभ होगा। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, नमस्कार।